हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope आप लोग ठीक होंगे। न्यू kitchen tips new है के साथ आ गई हूँ फ्रेंड्स रोज की तरह। तो आज का kitchen tips बहुत ही यूजफुल होने वाला है। बहुत ही कमाल कमाल का टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ, जिससे कि आपकी समय की बचत होगी होगी, साथ में आपकी पैसे की भी बचत हो जाएगी। घर और kitchen के काम कुछ ऐसे होते हैं जिसे टिप्स एंड ट्रिक्स से किया जाए, मुश्किल से मुश्किल काम आसान हो जाता है और अपने लिए समय भी बचा सकते हैं। पहला टिप्स ही कुछ इस तरीके से लेकर, फ्रेंड्स हमारे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। पहला है इस तरीके से मिर्च से लेकर। kitchen में आते हैं और जब भी खाना बनाते हैं तो लहसुन, मिर्च, प्याज ये सबको कट करना होता है सुबह शाम दोनों टाइम। फ्रेंड्स हम लोग लहसुन भी कट कर लेते हैं, प्याज भी कट करते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। जब कितने लोग को तो ये परेशानी होता ही है, जब मिर्ची कट करते हैं ना तो फिर हाथ में जलन होने लगता है और फिर इस तरीके से कहीं पे भी गलती से ये हाथ लग जाता है तो फिर वहाँ पे भी जलन होने लगता है। या छोटे बच्चे घर में हों उनको भी थोड़ा सा इस तरीके से आ गए kitchen में आप छू देते हैं तो फिर भी धोने के बाद भी जलन मिर्ची का नहीं जाता है। तो फ्रेंड्स आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आप ये जो है ना रिफाइंड थोड़ा सा आप इस तरीके से ले लें और लेने के बाद हाथ में जो है इस तरीके से थोड़ा सा लगा लें। जितने भी आपके हाथ में जलन होगा वो हट जाएगा। आप बहुत सारे मिर्ची कट कट कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं होगा। दूसरा है इस तरीके से लेकर भी। अगला है इस तरीके से बिस्किट से लेकर। अक्सर हम इस तरीके से बिस्किट का पैकेट को कट करते हैं और बच्चे को खाने के लिए दे देते हैं। बच्चे आधा खाते हैं, आधा छोड़ देते हैं। या फिर घर में हम बहुत सारे ऐसे बिस्किट हैं जिसे हम रखते हैं, फिर उसमें नमी लग हो जाता है, जिसके वजह से जो है ना खाने में टेस्ट अच्छा नहीं लगता है, क्रिस्पी भी नहीं लगता है। तो बस हमें करना क्या है, इस तरीके से थोड़ा सा जो चीनी हम डेली यूज करते हैं उससे लेना है थोड़ा सा और बिस्किट के पैकेट में इस तरीके से आप डाल दें और फिर इस इसको इस तरीके से बंद कर कर एल्युमिनियम का पेपर घर में तो होता ही है, आप इस तरीके से एल्युमिनियम पेपर में लपेट कर आप रख देते हैं तो आपका जो बिस्किट है वो एक हफ्ते तक भी ख़राब नहीं होगा, क्रिस्पी रहेगा ही। आप इसे दो चार घंटे बाद भी खाएंगे या फिर दो तीन दिन बाद भी खाएंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये पहले से खुला हुआ था। खाने में बिल्कुल भी टेस्ट अलग नहीं होगा। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर बताना कि ये टिप्स आप लोग को कैसा लगा। अगला है इस तरीके से कपड़े से लेकर। तो अक्सर हम लोग कपड़े धोते हैं मशीन में या फिर इस तरीके से बाल्टी में। क्या होता है, सारे कपड़े को तो हम एक बार इस तरीके से डाल ही देते हैं। अक्सर जब हमारे कपड़े में ब्लाउज रहता है तो उसका जो हुक है वो एक दूसरे के कपड़े में फंस जाता है और कपड़ा में फंसने के बाद जो है कपड़ा फट भी जाता है। मशीन में डालते हैं उसमें तो अक्सर ऐसा होता ही है, जिससे कि हम उसको छुड़ाते हैं, उसके बाद जो है हम फिर बहुत उलझ जाता है कपड़ा। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, कुछ भी नहीं करना। अब इस तरीके से छोटे कपड़े भी हम डाल देते हैं ना, जैसे बड़ा हो गया ये सब, तो वो जो है वो फंसी जाता है। तो बस आपको करना क्या है, इस तरीके से आप पहले जब भी कपड़े को डाल रहे हैं बाल्टी या फिर मशीन में, तो आपको इस तरीके से हुक जो है उसको अच्छे से लगा देना है। तो देखिए कितने अच्छे से ये मतलब फंस गया था, बिना हुक लगाए हुए हम डाले थे। तो फ्रेंड्स बाल्टी में तो कुछ कम ही उलझता है, मशीन में तो बहुत ज़्यादा उलझ जाता है। तो आप इस तरीके से इसका जो हुक है ना उसको लगा दें, दो हुक, या ब्लाउज है ब्लाउज का भी दो हुक लगा दें, तो आपका कपड़ा नहीं फंसेगा और बहुत अच्छे से आप इसे फिर वापस से निकाल पाएंगे। अगला है इस तरीके से देखिए हम जो है लगा कर डालेंगे ना तो नहीं कपड़ा में एक भी नहीं फंसेगा और फटेगा भी नहीं। तो फ्रेंड्स कुछ ऐसे ऐसे टिप्स होते हैं, काम होते हैं जिसे हमें टिप्स एंड ट्रिक्स से करना होता है। अगला है,
ये दिक्कत अक्सर लेडीज़ के साथ होता ही है। तो फ्रेंड्स हमें करना क्या है, इस तरीके से जो है ये दूसरा आइडिया आप लोग के साथ शेयर करने जा रहे हैं फ्रेंड्स, जिनके पास की मशीन है वो ये काम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमें करना क्या है, इस तरीके से पहले जो है इसको हुक लगा लेना है, जो हुक है ना दोनों उसको लगा लेना है। उसके बाद इसको अच्छी तरीके से हमें फोल्ड कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स इस तरीके से फोल्ड करने के बाद हमें जो है यहाँ पे लेना है socks, जो कि हमारे socks ऐसे एक पड़े हुए घर में रहते हैं पुराने, उसे लेना है। उसके बाद हमें इसको इसमें डाल देना है। तो फ्रेंड्स ये जो है आप मशीन में धोते हैं ना तो ये आप देखते हैं इस तरीके से उलझ जाता है और फिर हमें मिलता भी नहीं है। इसके कारण से हमारे बहुत सारे कपड़े उलझ जाते हैं। इस तरीके से आप साफ़ करेंगे तो बिल्कुल भी नहीं उलझेगा। दूसरा है इस तरीके से वैसलीन और प्याज से लेकर, तो फ्रेंड्स यहाँ पे लेना है पहले दो प्याज लेना है, इसको हमें छील लेना है। तो ध्यान में रहे फ्रेंड्स, हमें लेना है लाल वाला ही प्याज को यूज करना है। तो आप तो प्याज को खाने में बहुत ही यूज किए हैं, आज जो हम यूज करेंगे फ्रेंड्स वो कुछ हटकर है, बहुत ही काम आने वाला है। इससे आपकी पैसे की भी बचत बहुत हो जाएगी और जो परेशानी है वो भी आपका दूर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमें करना क्या है, इस तरीके से ले लेना है कस करने का, जिससे कि हम आधी अदरक को कस करते हैं, बस उसे ही लेना है और इस तरीके से कस कर लेना। नहीं है आपके पास तो इस तरीके से आप छुरी से भी कट कर सकते हैं, बारीक बारीक कट करना है इसको। बस हमें लेना है एक प्याज लेना है और यहाँ kitchen में आ जाना है। उसके बाद हमें लेना है जिसमें कि हम रोटी बनाते हैं वो लोहे का तावा ही लेना है और यहाँ पे हमें सरसों का तेल यूज करना है।
या यहाँ पे सरसों का तेल थोड़ा सा यूज किए हैं और हमें तेज़ आँच नहीं रखना है, हमें हल्का ही रखना है। उसके बाद हमें यहाँ पे डाल देना है प्याज जो कि हम कस कर कर रखे हैं। और फ्रेंड्स हमें ये जब हल्का सा ये चेंज हो जाएगा ना कलर, उसके बाद हमें करना क्या है, इस तरीके से हल्के हल्के आंच पे ही हमें इसको पकाना है, ज़्यादा तेज़ कर कर नहीं पकाना है। उसके बाद यहाँ पे हमें डालना है थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं डालना है, जैसे कि आप देखें कि तीन चार चम्मच के लगभग हमारा सरसों का तेल था और यहाँ पे एक प्याज था। तो बस हमें थोड़ा सा डालना है, इस तरीके से बंद कर देना है। और बंद करने के बाद हमें जो है थोड़ा सा इस तरीके से, आपके घर में वेसलिन है तो आप इस तरीके से वेसलिन डालना वेसलिन डालना बहुत ही ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम थोड़ा सा ले लिए थे और यहाँ थोड़ा सा डाल दिए हैं। यहाँ पे वेसलिन लेकर डाल देना है। उसके बाद जितनी भी ये तेल है उसको हम इस तरीके से दाब कर निकाल लेना है सारे प्याज से, और प्याज को साइड में रख देना है। इसको जितने भी हमारे तेल हैं वो नीचे आ जाएगा। थोड़ा सा हमें टेढ़ा किए हैं तावे को तो सारा तेल नीचे आ जाएगा। तो फ्रेंड्स इससे आपकी बहुत ही परेशानी है बहुत दिन से, वो भी आपका दूर हो जाएगा। बस इस तरीके से हमें डाल लेना है कटोरी में। तो आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा बनाकर एक डब्बे में भी रख सकते हैं। अब इस तरीके से हमारे हाथ में कभी-कभी मोच आ जाता है या फिर पिंडिया में दर्द होने लगता है। जो भी ज़्यादा जिनको एज हो गया है उनको पिंडलिया में दर्द अक्सर हो जाता है, या फिर जो दौड़ने वाले हैं उनको। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हाथ में भी मोच कभी-कभी आ जाता है काम करने में। तो बस आपको करना क्या है, या सूजन हो गया है, ये थोड़ा सा तेल लेना है और इस तरीके से आपको मसाज करना है। ये जो हरा हरा नस दिख रहा है ना, वो दर्द के वजह से ये दिखना स्टार्ट होता है। तो आप इस तरीके से अप्लाई करते हैं, थोड़ा सा मसाज करते हैं, आपका जितना भी सूजन है या फिर मोच आ गया है वो सब ठीक हो जाएगा। उसके बाद देखिए हाथ में कभी-कभी बाम भी लगा लेते हैं दर्द के कारण और फिर पट्टियाँ बांधते हैं। तो फ्रेंड्स उनसे बहुत ही दिक्कत होता है। पट्टी बांधते हैं तो फिर लगता है कि हमारे हाथ जो है बहुत टाइट हो गया है और फिर बहुत दिक्कत भी होता है। तो बस आपको करना क्या है, आप जैसे कि बाम भी लगा लिए हैं या कोई सा भी आप लगाए हैं दर्द का, तो आपको करना क्या है, इस तरीके से socks लेना है और हाथ में इस तरीके से डाल लेना है। इससे क्या होगा, गर्माहट रहेगा हाथ में और फिर जो है आपकी जो भी सूजन है या दर्द है वो सब आपका बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगा। और फ्रेंड्स जब भी पिंडियाँ भी दर्द हो ना तो आप सोने के समय रात में ही यूज करना है।
सोने के समय ही इसे यूज करना। फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा, थोड़ा सा भी अच्छा लगा लाइक।